नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Salt2Taste में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे बम्बई स्टाइल की मूंग भजिया। ये मुंबई का एक बहुत ही फेमस स्ट्रीट फूड है और हम इसके साथ धनिया टमाटर की चटनी भी बनाएंगे और तले हुए मिर्चें भी। Moong ki bhajiya बनाने के लिए हमने 150 ग्राम मूंग दाल को 8 घंटे के लिए भिगो के रखा है। अगर आप इसको रात में भिगो ना पाए हों तो आप इसे 2 घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो सकते हैं, जिससे ये जल्दी फूल आएगा। अब हम इसे पीस लेंगे। हम इसे बिना पानी डाले पीसेंगे क्योंकि मूंग पानी बहुत सोख लेता है और पेस्ट गीला हो जाता है। हमें इसे दरदरा पीसना है। आप अगर चाहें तो आप 1 टीस्पून पानी इसमें डाल सकते हैं इसे पीसते वक्त। हमारा पेस्ट तैयार है। अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। हमारा पेस्ट दरदरा बना हुआ है, हम इसे फाइन नहीं पीसेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हमने यहाँ हाफ टी स्पून नमक डाला। अब हम इसमें 1 टीस्पून धनिया के बीज डालेंगे, जिन्हें हमने हल्का सा कूट लिया है। अब इसमें 1 इंच बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे और 2 हरी मिर्च काट के। नमक और मिर्च दोनों आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। अब इसमें हम 1 कटोरी प्याज डालेंगे, बारीक काट करके प्याज डालेंगे। अब हमने 1 कटोरी में 1 टीस्पून पानी लिया है, जिसमें 2 पिंच हींग को पहले से घोल के रखा था। इससे हमारे पेस्ट में हींग का फ्लेवर अच्छे से मिल जाएगा। अब हम इस पेस्ट को 10 मिनट तक फेंट लेंगे, जिससे हमारा मिक्सचर स्मूथ हो जाए और बहुत फ्लफ़ी हो जाए, इस पेस्ट में एयर आ जाए। अब 10 मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि हमारा पेस्ट का कलर चेंज होके हल्का सा वाइटिश हो गया है। हमारा पेस्ट तैयार है। अब हम इसे साइड रख के एक पैन चढ़ाएंगे, जिसमें हम तेल रखेंगे ताकि हम अपने भजिया को तल सकें। तक हमारा तेल गरम हो रहा है, हम 4 मिर्ची लेंगे जिन्हें बीच से स्प्लिट कर देंगे। हम मिर्ची को बीच से आधा काट लेंगे। मिर्ची को बीच से हम लोग इसलिए काटते हैं ताकि जब हम मिर्ची को तले तो वो फटे नहीं। अब हम अपनी मिर्ची को चाट मसाले में अच्छे से कोट कर लेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे ताकि मिर्ची में चाट मसाले का फ्लेवर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। अब हम pakodi के लिए चटनी बनाने की तैयारी करेंगे। हमने एक मिक्सर जार में 2 बंच धनिया की पत्ती डाली है, एक मीडियम साइज़ का टमाटर काट के डाला है और 5-6 कलियां लहसुन की डाली हैं, 1 इंच बारीक कटा हुआ अदरक डाला है, 2 हरी मिर्च को हम लोग ने तोड़ के इसमें डाला है।
अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हमने यहाँ आधा टीस्पून नमक डाला है और आधा टीस्पून जीरे का डालेंगे। फिर हम इसे पीस लेंगे और हमारी चटनी तैयार है। अब हम इसे एक कटोरी में अलग से निकाल लेंगे। अब हम अपनी चटनी में आधा नींबू निचोड़ के डालेंगे, जिससे हमारी चटनी काली ना पड़े। हमारा तेल गरम हो गया है तो अब हम इसमें अपनी pakodi डालकर तल लेंगे। भजिया को तेल में हम लोग हाई फ्लेम पे डालेंगे और फिर मीडियम आंच करके इसे गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे। इससे हमारी भजिया काफ़ी क्रिस्पी हो जाएगी। गोल्डन ब्राउन होने पर हम अपनी भजिया को निकाल लेंगे एक प्लेट में। हमारी pakodi तल गई है तो अब हम अपने मिर्चों को तल लेंगे। हम अपने मिर्चों को कुछ ऐसा दिखने तक तलेंगे। बम्बई में स्ट्रीट वेंडर्स हमेशा भजिया को इन तले हुए मिर्चों के साथ देते हैं, जिससे भजिया का स्वाद और भी ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाता है। हमारी mung ki bhajiya तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा।